जुला कलेक्टर मनी सेहनी रेसिडेंसी पर महला क्लिनिक डॉक्टरों के साथ ब्राठकी एक हजार से भी अधिक प्राइवेट प्रैक्टिशनर डॉक्टरों को नियमों के तहत अगले सपता से क्लिनिक खोलने की आनुमत इती जा सकती है देखिए जो शहर में जो ग्राउंड लेबल पे जनरल प्रैक्टिशनर्स क्लिनिक्स हैं, वो हजार डेड़ जार ऐसी क्लिनिक्स होंगी और वो बहुत बड़ी ताकत है इस शहर की, जो अगर अपन चिकिसा जगत की बात करें तो ग्राउंड लेबल पे एक पिरैमिट रूप भाज है वो बैस में जो ये जनरल प्रैक्टिशनर्स के स्ट्वेशन से अज मिटिंग कιο हम लोग उन है, इनके डॉक्टर्स का परिज्चेशिन पूरे शहर में है, इनसे हम लोग को मीटिंग करके इसे इनकी भी इच्छा है कि हम इंद्वर मेडिकोर्ट्रा एस्स्टिशन की जब खोलने तो क्या साभधनिय रखनी है क्गैसे उनको बुलाना है कैसे सोचल डिस्टेंसिंग न indigenous और कैसे फोन फून प समय देना है उस्थ ही थी कि सभी पीशन्ट्स फून पे नहीं आ पाते हैं उसको कहसे रेगार करना है उसके लिए भी हम लोग विवस्ता कर रहे हैं तो ये ग्रैजुली ये हम लोग intention है कि ये क्लीनिक्स खुले इससे साफधानी कुई कि इस शहर में दो अच्छे इसके लिए जान कवा चुके हैं तो वह भी प्रिसाफधानी हम लोग रखनी है उसकी सब्सक्रता हुआ इन डॉक्टर के माध्यम से बहुत है बहुत ज़्यादा सुधार की बात अब सोची जा सकती है बहुत लाब होगा शहर प्लस ये कैसे प्रशासन से जुड़े है ताकि यह 1000 एरजा क्लिनिक्स प्रशासन की आखना कान की तरह रहें उसके लिए एप भी हम लोग डिजाइब डिवाइस कर रहे है कि कहीं भी कोई करोना के सिंटमेटिक की दिखता भी है कोई उसको उसके माध्यम से वह हम लोग इनफोर्मेशन आ जाये उसको भी हम लोग लिंक अ कैसे डॉक्टर से भी समयते थी है कि हम लोगा सेयोग भविश में बहुत बड़ी फॉज है यह कैसे प्रशासन को जो करोना फाइट में और बारीकी से कैसे हल्प कर सकते हैं उस पर भी वर्किंग करके बतला रहे हैं इन सब इशूस पर डिस्क्रिशन हुआ है एक दो दिन म करें एक कामेटी बना दी गई पांठ लोगों की यह में पांच लोगाय में के हैं और जनरल प्रेटरिशनर के कुछ लोग ऑंगर वह बना के कल आम बैठेंगे गे इस पी त्यार करेंगे उस इस ताब से कैसे पेशन को बुलाना है कैसे पेशन को शोशल डिस्टंस रखना ह अगर पेशन अंदर आता है तो बीपी कैसे चेक करना है, पैसे कैसे लेने हैं, इस हिसाब से ये डिसीशन हुआ, कलेक्टर साब ने यही कहा, कि आप रीट की हड़ी हो, क्योंकि आप 1000 जनरल पेटेशनर हो, शेहर में, सब को मालूम पहले आपको ही पड़ता है, कि बाबा, ज यह भी हमें आसानी होगी, कि जो भी अगर कोई खांसी बुखार वाला आता है, अगर आपको सेप्टम कोईट के लगते हैं, तो वहां हमें आप इंफॉर्म कर सकते हो, तो उससे भी हमें आसानी हो जाएगी कोईट पेशन्ट को डूनने में, और जो आम बीमारियां हैं, ज तो हमारी यही प्लानिंग है कि हम पेशन जैसे भीड होता आती थी 500 डेट सो पेशन आते थे हमारा यही है उदेश है कि हम धीरे धीरे पेशन को अपाइंडमेंट लेके फिर पेशन को बुलाएं और एक के करके आए उसे किसी को हमने 9 बजे का टैम दिया तो 9.30 तक दूसरा देखेंगे हर आदे आदे घंटे में हम पेशन्ट देखेंगे तो हरे रिया में हमारे डाक्टर है और हर आदमे अगर दस वीज पेशन्ट भी देखता है तो बहुत आसानी होगी उनको फाइदा मिलेगा और जो भी आम बीमारी हैं वो से सही होगा